इफिसियों के नाम पॉलूस प्रेरित की पत्री अध्याए एक पॉलूस की ओर से जो परमेश्वर की इच्छा से यिशू मसीह का प्रेरित है उन पवित्र और मसीह यिशू में विश्वासी लोगों के नाम जो इफिसुस में है हमारे पिता परमेश्वर और प्रभु यिश्व मसीह की और से तुम्हें अनुग रहे और शांती मिलती रहे हमारे प्रभु यिश्व मसीह के परमेश्वर और पिता का धन्यवात हो कि उसने हमें मसीही में स्वर्गिय स्थानों में सब प्रकार की आशिश दी है जैसा उसने हमें जगत की उत्पत्ती से पहले उसमें चुन लिया कि हम उसके निकट प्रेम में पवित्रों और निर्दोश हों और अपने इच्छा की सुमती के अनुसार हमें अपने लिये पहले से ठहराया कि इशु मसी के द्वारा हम उसके लेपालक पुत्रों हों कि उसके उस अनुग्रह की महिमा की इस्तुति हो जिसे उसने हमें उस प्यारे में सेंत मेंत दिया हमको उसमें उसके लोहु के द्वारा छुटकारा, अर्थात, अपराधू की क्षमा, उसके उस अनुग्रह के धन की अनुसार मिला है। जिसे उसने सारे ग्यान और समझ सहेत हम पर बहुतायत से किया, कि उसने अपनी इच्छा का भेद उस सुमती के अनुसार हमें बताया, जिसे उसने अपने आप में ठान लिया था। कि समयों के पूरा होने का ऐसा प्रबंद हो, कि जो कुछ स्वर्ग में है और जो कुछ पृत्वी पर है, सब कुछ वो मसीही में एकत्र करें। उसी में जिसमें हम भी उसी की मनसा से, जो अपनी इच्छा के मत के अनुसार सब कुछ करता है। पहले से ठेराए जाकर मीरास बने, कि हम जिन्होंने पहले से मसीही पर आशा रखी थी, उसकी महिमा की स्तुती के कारण हो। और उसी में तुम पर भी जब तुमने सत्य का वचन सुना, जो तुम्हारे उद्धार का सू समाचार है, और जिस पर तुमने विश्वास किया, प्रतिज्या किये हुए पवित्रात्मा की च्छाप लगी। वो उसके मोल लिये हूं के चुटकारे के लिए हमारी मिरास का बयाना है कि उसकी महिमा की स्तुती हो। इस कारण मैं भी उस विश्वास का समाचार सुनकर, जो तुम लोगों में प्रभु यिश्व पर है और सब पवित्र लोगों पर प्रकट है, तुम्हारे लिए धन्यवात करना नहीं छोड़ता, और अपनी प्रार्थनाओं में तुम्हें स्मरन किया करता ह। यह हमारे प्रभु यिश्व मसीह का परमेश्वर, जो महिमा का पिता है, तुम्हें अपनी पहचान दे, ग्यान और प्रकाश की आत्मा दे, तुम्हारे मन की आँखें जो तिर्माए हों, कि तुम जान लो, कि उसके बुलाने से कैसी आशा होती है, और पवित्र लोगों मे उसकी मिरास की महिमा का धन कैसा है, उसकी सामर्थ, हमारी और जो विश्वास करते हैं, कितनी महान है, उसकी शक्ति के प्रभाव के उसकार की अनुसार, जो उसने मसीह के विशे में किया, कि उसको मरे हुओं में से जिला कर स्वर्गे स्थानों में अपनी दाहिनी और सब प्रकार की प्रधानता और अधिकार, और सामर्थ, और प्रभुता के, और हर एक नाम के उपर, जो ना केवल इस लोक में पराने वाले लोक में भी लिया जाएगा, बैठाया, और सब कुछ उसके पाउं तले कर दिया, और उसे सब वस्तों पर शिरो मनी ठहरा कर कलीसिया को दे दिया, ये उसकी दिह है, और उसी की परी पूनता है, जो सब में सब कुछ पून करता है, अध्याए दो, उसने तुम्हें भी जिलाया, जो अपने अपराधूं और पापों के कारण मरे हुए थे, जिन में तुम पहले इस संसार की रीती पर, और आकाश के अधिकार के हाकिम, अर्थाद, उस आत्मा के अनुसार चलते थे, जो अब भी आग्या ना मानने वालों में कारे करता है, इन में हम भी सब के सब पहले अपने शरीर की लालसाओं में दिन बिताते थे, औ और शरीर और मन की मंचाएं पूरी करते थे, और अन्य लोगों के समान स्वभाव ही से क्रोध की संतान थे, परंतु परमेश्वर ने जो दया का धनी है अपने उस बड़े प्रेम के कारण, जिससे उसने हम से प्रेम किया, जब हम अपराधों के कारण मरे हुए थे, तो हमे मसीही के साथ जिलाया, अनुग्रह ही से तुम्हारा उत्थार हुआ है, और मसीही यिशु में उसके साथ उठाया, और स्वर्गिय स्थानों में उसके साथ बैठाया, कि वो अपनी उस प्रेपा से, जो मसीही यिशु में हम पर है, आने वाले समयों में अपने अनुग्रह क का असीम धन दिखाए क्योंकि विश्वास के द्वारा अनुग्रह ही से तुम्हारा उध्धार हुआ है और ये तुम्हारी ओर से नहीं वरन पर्मेश्वर का दान है और ना कर्मू के कारण ऐसा ना हो कि कोई खमंड करे क्योंकि हम उसके बनाए हुए हैं और मसीह यिशु में उन भले कामों के लिए स्विजगए जिन्हें पर्मेश्वर ने पहले से हमारे करने के लिए तैयार किया इस कारण स्मरं करो कि तुम जो शारीरी कृती से अन्य जाती हो और जो लोग शरीर में हाथ के किये हुए खतने से खतना वाले कहलाते हैं वे तुम को खतना रहित कहते हैं तुम लोग उस समय मसीही से अलग और इस्राइल की प्रजा के पच से अलग किये हुए और प्रतिग्या की वाचाओं के भागिना थे और आशाहीन और जगत में इश्वर रहित थे पर अब तो मसीही यिशू में तुम जो पहले दूर थे मसीही के लोहू के द्वारा निकट हो गए हो क्योंकि वही हमारा मेल है जिसने दोनों को एक कर लिया और अलग करने वाली दीवार को जो बीच में थी ठा दिया और अपने शरीर में बैर अर्थाग वो वेवस्ता जिसकी आग्याएं विदियों की रीती पर थी मिटा दिया कि दोनों से अपने में एक नया मनुश्य उत्पन करके मेल करा दे और क्रूस पर बैर को नाश करके इसके दोनों को एक देह बनाकर परमेश्वर से मिलाए और उसने आकर तुम्हें जो दूर थे और उन्हें जो निकट थे दोनों को मेल मिलाप का सू समाचार सुनाया क्योंकि उस ही के द्वारा हम दोनों की एक आत्मा में पिता के पास पहुँच होती है इसलिए तुम अब विदेशी और मुसाफिर नहीं रहे परंतु पवित्र लोगों के संगी स्वदेशी और परमेश्वर के घराने के हो गए और प्रेडितों और भविश्य द्वक्ताओं की नेव पर जिसके कोने का पत्थर मसीह यिशू आप ही है बनाए गए हो जिसमें सारी रचना एक साथ मिलकर प्रभू में एक पवित्र मंदिर बनाती चाती है जिसमें तुम भी आत्मा के द्वारा परमेश्वर का निवास स्थान होने के लिए एक साथ बनाए जाते हो अध्यायत तींग इसी कारण में पॉलुस जो तुम अन्य जातियों के लिए मसीह यिशू का बंधुआ हूँ यदि तुमने परमेश्वर के उस अनुगह के प्रबंध का समाचार सुना हो जो तुम्हारे लिए मुझे दिया गया अर्था थी ये कि वो भेद मुझ पर प्रकाश के द्वारा प्रकट हुआ जैसा मैं पहले संक्षेप में लिख चुका हूँ जिससे तुम पढ़कर जान सकते हो कि मैं ममीह का वो भेद कहां तक समझता हूँ जो और समयों में मनुश्यों की संतानों को ऐसा नहीं बताया गया था जैसा कि आत्मा के द्वारा अब उसके पवित्र प्रेरितों और भविश्व द्वक्ताओं पर प्रकट किया गया है अर्थात ये कि मसी इशू में सू समाचार के द्वारा अन जातिये लोग मीरास में सांची और एक ही देह के और प्रतिग्या के भागी हैं और मैं पर्मेश्वर के अनुग्रह के उस्तान के अनुसार जो उसकी सामर्थ के प्रभाव के अनुसार मुझे दिया गया उस सू समाचार का सेवक बना मुझ पर जो सब पवित्र लोगों में से छोटे से भी छोटा हूँ ये अनुग्रह हुआ कि मैं अन्य जातियों को मसीह के अगम में धन का सू समाचार सुनाओं और सब पर ये बात प्रकाशत करूँ कि उस भेद का प्रबंध क्या है जो सब के स्रजनहार परमेश्वर में आदि से गुप्त था ताकि अब कलीसिया के द्वारा परमेश्वर का नाना प्रकार का ग्यान उन प्रधानों और अधिकारियों पर जो स्वर्ग ये स्थानों में है प्रकट किया जाए उस सनातन मंसा के अनुसार जो उसने हमारे प्रभू मसीही यिशु में की थी जिसमें हमको उस पर विश्वास रखने से हियार और भरोसे से निकटाने का अधिकार है इसलिए मैं विनिति करता हूँ जो कलेश तुम्हारे लिए मुझे हो रहे हैं उसके कारण ही आप न छोड़ो क्योंकि उन में तुम्हारी महिमा है मैं इसी कारण उस पिता के सामने घुटने टेकता हूँ जिससे स्वर्ग और प्रित्वी पर हर एक घराने का नाम रखा जाता है कि वो अपनी महिमा के धन के अनुसार तुम्हें ये दान दे कि तुम उसके आत्मा से अपने भीतरी मनुश्यत्व में सामर्थ पाकर बलवन्त होते जाओ और विश्वास के द्वारा मसीही तुम्हारे हिवदाय में बसे कि तुम प्रेम में जड़ पकड़ कर और नेव डाल कर सब पवित्र लोगों के साथ भली भाती समझने की शक्तिपा कि उसकी चोड़ाई और लंबाई और उचाई और गहराई कितनी है और मसीह के उस प्रेम को जान सको जो ग्यान से परे है कि तुम परमेश्वर की सारी भरपूरी तक परीपून हो जाओ अब जो ऐसा सामर्थ ही है कि हमारी विनिती और समझ से कहीं अधिक काम कर सकता है उस सामर्थ के अनुसार जो हम में कारी करता है कलीशिया में और मसीही यिशु में उसकी महिमा पीड़ी से पीड़ी तक युगान युख होती रहे आमीन समय जो प्रभू में बंध हुआ हूँ तुम से वनिती करता हूँ कि जिस बुलाहट से तुम बुलाए गए थे उसके योग्यत चाल चलो अर्थात सारी दीनता और नम्रता सहित और धीरज धर कर प्रेम से एक दूसरे की सहलो और मेल के बंध में आत्मा की एकता रखने का यत्म करो एक ही देह है और एक ही आत्मा जैसे तुम्हें जो बुलाए गए थे अपने बुलाए जाने से एक ही आशा है एक ही प्रभू है एक ही विश्वास एक ही बब्तिस्मा और सब का एक ही परमेश्वर और पिता है जो सब के उपर और सब के मध्ध में और सब में है परहम में से हर एक को मसीह के दान के परिमान से अनुग्रह मिला है इसलिए वो कहता है कि वो कूंचे पर चढ़ा और बंधुवाई को बांध ले गया और मनुश्यों को दान दिये उसके चहने से और क्या पाया जाता है केवल ये कि वो प्रित्वी की निचली जगहों में उतरा भी था और जो उतर गया ये वही है जो सारे आकाश से उपर चढ़ भी गया कि सब कुछ परिपून करे और उसने कितनों को प्रेरित नियुक्त करके और कितनों को भविश्य द्वक्ता नियुक्त करके और कितनों को सू समाचार सुनाने वाले नियुक्त करके और कितनों को रखवाले और उपदेशक नियुक्त करके दे दिया जिससे पवित्र लोग स सिध्ध हो जाएं और सिवा का कान किया जाएं और मसीह की देह उन्नती पाएं जब तक कि हम सब के सब विश्वास और परमेश्वर के पुत्र की पहचान में एक ना हो जाएं और एक सिध्ध मनुष्य ना बन जाएं और मसीह के पूरे डील डौल तक ना बढ़ जाएं ताकि हम आगे को बालक ना रहें जो मनश्यों की ठखवित्या और चतुराई से उनके भ्रम की युक्तियों की और उपदेश की हर एक बयार से उच्छा ले और इधर उधर घुमाए जाते हो वरन प्रेम में सच्चाई से च जलते हुए सब बातों में उसमें जो सिर है अर्थात मसीही में बढ़ते जाएं जिससे सारी देहें हर एक जोड़ की सहायता से एक साथ मिलकर और एक साथ गठकर उस प्रभाव के अनुसार जो हर एक भाग के परिमान से उसमें होता है अपने आपको बढ़ाती है कि वो प् मैं ये कहता हूं और प्रभु में जताय देता हूं कि जैसे अन्य जातिये लोग अपने मन की अनर्थ रीती पर चलते हैं तुम अपसे फिर ऐसे ना चलो क्योंकि उनकी बुद्धी अंधेरी हो गई है और उस अज्ञानता के कारण जो उन में है और उनके मन की कठोरता के का करण वे परमेशवर के जीवन से अलग किये हुए हैं और वे सुन होकर लुश्पन में लग गए हैं कि सब प्रकार के गंदे काम लालसा से किया करें पर तुमने मसीर की ऐसी शिक्षा नहीं पाई वरन तुमने सचमुच उसी की सुनी और जैसा येशु में सत्य है उसी में स दिखाए भी गए कि तुम अगले चालचलन के पुराने मनुश्यत्व को जो भर्माने वाली अभिलाशाओं के अनुसार भष्ट होता जाता है उतार डालो और अपने मन के आत्मिक स्वभाव में नए बनते चाओ और नए मनुश्यत्व को पहन लो जो परमेश्वर के अनुस सत्य की धार्मिक्ता और पवित्रता में स्र जा गया है इसकारण छूट बोलना छोड़कर हर एक अपने पडोसी से सच बोले क्योंकि हम आपस में एक दूसरे के अंग हैं प्रोध तो करो पर पाप मत करो सूर्य अस्त होने तक तुम्हारा प्रोध न रहे और ना शैतान को पवसर दो चोरी करने वाला फिर चोरी ना करें वरन भले काम करने में अपने हाथों से परिश्रम करें इसलिए जिसे प्रयोजन हो उसे देने को उसके पास कुछ हो कोई गंदी बात तुम्हारे मुझ से ना निकले पर आवश्यक्ता के अनुसार वही निकले जो उन्नती के के लिए उत्तम हो ताकि उसमें सुनने वालों पर अनुक रहे हो और परमेश्वर के पवित्र आत्मा को शोकित मत करो जिससे तुम पर छुटकारे के दिन के लिए छापती गई है सब प्रकार की कड़वाहट और प्रकोप और क्रोध और कले और निंदा सब बैर्भाव समे तो तुम से दूर की जाए और एक दूसरे पर क्रिपाल और करोणा माए हो और जैसे परमेश्वर ने मसीह में तुम्हारे अपराद क्षमा किये वैसे ही तुम भी एक दूसरे के अपराद क्षमा करो अध्याए पांच इसलिए प्रिये बालकों कि नाई परमेश्वर के सद्रिश बनो और प्रेम में चलो जैसे मसीह ने भी तुम से प्रेम किया और हमारे लिए अपने आप को सुखधायक सुखंद के लिए परमेश्वर के आगे भेंट करके बलीदान कर दिया जैसा पवित्र लोगों के योग्य है वैसा तुम में व्यभिचार और किसी प्रकार अशुद्ध काम या लोब की चर्चा तक ना हो और ना निरलजता ना मूरता की बातचीत की ना ठटे की क्योंकि ये बाते सोती नहीं परंधन्यवाद ही सुना जाए क्योंकि तुम ये जानते हों कि किसी वैभिचारी या अशुद्ध जन या लोभी मनुष्य की जो मूरत कूजने वाले के बराबर है मसीही और परमेश्वर के राज में मिरास नहीं कोई तुम्हें व्यर्थ बातों से धोखा ना दे क्योंकि इन ही कामों के कारण परमेश्वर का क्रोद आज्या ना मानने वालों पर भड़कता है इसलिए तुम उनके सहभागी ना हो क्योंकि तुम तो पहले अंधकार थे पर अब प्रभु में जियोती हो सो जियोती की संतान की नाई चलो क्योंकि जियोती का फल सब प्रकार की भलाई और धारमेकता और सत्य है और ये परखो कि प्रभु को क्या भाता है और अंधकार के निश्फल कामों में सहभागी ना हो वरन उन पर उलाहना दो क्योंकि उनके गुप्त कामों की चर्चा भी लाज की बात है पर चितने कामों पर उलाहना दिया जाता है वे सब जियोती से प्रकट होते हैं क्योंकि जो सब कुछ को प्रकट करता है वो जियोती है इस कारण वो कहता है हे सोने वाले जाग और मुर्दों में से जी उठ तो मसीह की जियोती तुछ पर चमकेगी इसलिए ध्यान से देखो कि कैसी चाल चलते हो निरबुधियों की नाई नहीं पर बुद्धी मानों की नाई चलो और आवसर को बहु मोल समझो क्योंकि दिन बुरे हैं इस कारण निरबुधी ना हो परध्यान से समझो की प्रभू की इच्छा क्या है और दाख रस से मतवाले ना बनो क्योंकि इस से लुच्छपन होता है परात्मा से परिपून होते जाओ और आपस में भजान और स्तुतिगान और आत्मिक गीत आया कर और अपने अपने मन में प्रभू के सामने गाते और कीतन करते रहो और सदा सब बातों के लिए हमारे प्रभू यिशु मसीह के नाम से परमेश्वर पिता का धन्यवात करते रहो और मसीह के भैसे एक दूसरे के आधीन रहो हे पत्नियों, अपने अपने पती के ऐसे आधीन रहो, जैसे प्रभु के, क्योंकि पती पत्नी का सिर है, जैसे की मसीह कलीसिया का सिर है, और आप ही देह का उध्धार करता है। पर जैसे कलीशिया मसीह के आधीन है वैसे ही पत्नियां भी हर बात में अपने अपने पती के आधीन रहें है पतियों अपनी अपनी पत्नी से प्रेम रखो जैसा मसीह ने भी कलीशिया से प्रेम करके अपने आपको उसके लिए दे दिया कि उसको वचन के द्वारा चल के इस नान से शुद्ध करके पवित्र बनाए और उसे एक ऐसी ते जस्वी कलीशिया बनाकर अपने पास खड़ी करे जिसमे ना कलं ना जुर्री ना कोई और ऐसी वस्तु हो वरन पवित्र और निर्दोश हो इसी प्रकार उचित है कि पती अपनी पत्नी से अपनी देह के समान प्रेम रखे जो अपनी पत्नी से प्रेम रखता है वो अपने आप से प्रेम रखता है क्योंकि किसी ने कभी अपने शरीर से बैर नहीं रखा परन उसका पालन पोशन करता है जैसा मसीही भी कलीशिया के साथ करता है क्योंकि हम उसकी देह के अंग है इस कारण मनुष्य माता पता को छोड़ कर अपनी पत्नी से मिला रहेगा और वे दोनों एक तन होंगे ये भेद तो बड़ा है पर मैं मसीही और कलीशिया के विशे में कहता हूँ पर तुम में से हर एक अपनी पत्नी से अपने समान प्रेम रखे और पत्नी भी अपने पती का भैमान हे बालकूं प्रभू में अपने माता पता के आज्याकारी बनो क्योंकि ये उचित है अपनी माता और पता का आदर कर ये पहली आज्या है जिसके साथ ब्रतिग्या भी है के तेरा फला हो और तू धर्ती पर बहुत दिन जीवित रहे और हे बच्चे वालो अपने बच्चों को रिस्ना दिलाओ परन्तू प्रभू की शिक्षा और चितावनी देते हुए उनका पालन पोशन करो हे दासो जो रोक शरीर के अनुसार तुम्हारे स्वामी है अपने अपने मन की सिधाई से डरते और कापते हुए जैसे मसीह की वैसी ही उनकी भी आग्या मानू और मनुष्यों को प्रसन करने वालों की नाई दिखाने के लिए सेवा ना करो तो परमसीह के दासों की नाई मन से परमेश्वर की इच्छा पर चलो और उस सेवा को मनुष्यों की नहीं परन्तु प्रभु की जानकर सुइच्छा से करो क्योंकि तुम जानते हो कि जो कोई जैसा अच्छा काम करेगा चाहे दासो चाहे स्वतंत्र प्रभू से वैसा ही पाएगा और हे स्वामियों तुम भी धमकिया छोड़ कर उनके साथ वैसा ही वेवहार करो क्योंकि जानते हो कि उनका और तुम्हारा दोनों का स्वामी स्वर्ग में है और वो किसी का पक्ष नहीं करता निदान प्रभू में और उसकी शक्ति के प्रभाव में बल्वंत बना परमेश्वर के सारे हथियार बांधलो कि तुम शैतान की युक्तियों के सामने खड़े रह सको क्योंकि हमारा ये मल युद्ध लोहू और मांस से नहीं परंतू प्रधानों से और अधिकारियों से और इस संसार के अंधकार के हाकिमों से और उस दुष्टता की आत्मिक सेनाओं से है जो आकाश में हैं इसलिए परमेश्वर के सारे हथियार बांध लो कि तुम बुरे दिन में सामना कर सको और सब कुछ पूरा करके स्थिर रह सको सुख सत्य से अपनी कमर कस कर और धार्मिक्ता की छिलम पहन कर और पाउं में मेल केसु समाचार की तैयारी के जूते पहन कर और उन सब के साथ विश्वास की धाल लेकर स्थिर रहो जिससे तुम उस दुष्ट के सब जलते हुए तीरों को बुझा सको उधार का तूप और आत्मा की तलवार जो परमेश्वर का वचन है ले लो हर समय और हर प्रकार से आत्मा में प्रार्थना और विनिती करते रहो और इसलिए जाकते रहो कि सब पवित्र लोगों के लिए लगातार विनिती किया करो मेरे लिए भी कि मुझे बोलने के समय ऐसा प्रबलवचन दिया चाहे कि मैं हियाब से सू समाचार का रहेद बता सकूँ जिसके लिए मैं जंजीर से जखड़ा हुआ राज़तू थूँ और ये भी कि मैं उसके विशे में जैसा मुझे चाहिए ये आप से बोलू और तुखी कुस जो प्रियभाई और प्रभु में विश्वास योग्य सेवक है तुम्हें सब बातें बताएगा कि तुम भी मेरी दशा जानो कि मैं कैसा रहता हूँ उसे मैंने तुम्हारे पास इसलिए भेजा है कि तुम हमारी दशा को जानो और वो तुम्हारे मनों को शान्ती दे परमेश्वर पिता और प्रभु इश्व मसी की ओड़ से भाईयों को शान्ती और विश्वास सहित प्रेम मिले जो हमारे प्रभु इश्व मसी से सच्चा प्रेम रखते हैं उन सब पर अनुक्रह होता रहे झाल झाल झाल